Hey guys, good morning. My dear friend, SIRT library के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ये आज हमारा खेल कूद का पांचवा लेक्चर है, ठीक है। और इससे पहले हमने ओलंपिक खेल 16, 2016 रियो ओलंपिक खेल, राष्ट्रमंडल खेल जिसे अपन क्या बोलते हैं, कॉमनवेल्थ गेम, ठीक है, ये सारी चीज़ें हम प्रीवियस क्लास में कर चुके हैं। आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं। इसके अलावा जो प्रीवियस ईयर के पेपर होते हैं एक्चुअली में, ठीक है, उनको भी हमने डिस्कस किया है, जो प्लेलिस्ट में पड़े हुए हैं, आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं, ठीक है माय डियर। और आज हम लोग डिस्कस करेंगे थर्ड खेलोत्सव का, जो आ, सबसे बड़ा खेलोत्सव माना जाता है, तो वो होता है ओलंपिक गेम, उसके बाद राष्ट्रमंडल खेल, और तीसरा जो सबसे बड़ा खेल उत्सव होता है माय डियर, वो होता है एशियाई खेल, जिसके बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो दोस्तों चलते हैं हम एशियाई खेल की तरफ। तो माय डियर, यदि हम बात करें कि एशियाई जो खेल का प्रारंभ कब से हुआ, ठीक है, तो वह है 4 मार्च उन्नीस सौ इक्यावन को नई दिल्ली में हुआ था। और एशियाई खेल संघ ने चमकते सूरज को अपना क्या माना, प्रतीक चिन्ह घोषित किया था, ठीक है ना। अपना प्रतीक चिन्ह क्या घोषित किया, चमकता हुआ सूरज। बात समझ में आई? तो माय डियर, दो चीज़ें ध्यान में रखेंगे कि खेल का प्रारंभ 4 मार्च उन्नीस सौ इक्यावन को हुआ और एशियाई खेल संघ ने चमकते सूरज को अपना प्रतीक चिन्ह घोषित किया। फिर जो दो टू थाउजेंड एटीन में जो एशियाई गेम हुआ था, असल में वह अठारहवां एशियाई गेम था, जो 2018 में हुआ था, वह अठारहवां एशियाई गेम था। और इस इसलिए इसके कुछ विशेष जो तथ्य हैं, फैक्ट्स हैं, उसको हम डिस्कस कर लेते हैं माय डियर, क्योंकि ये लास्ट है एशियाई गेम, तो इससे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है ना। तो इसको थोड़ा सा डिटेल में हम बातें करेंगे। बात समझ में आई? तो माय डियर, जो अठारहवां एशियाई खेल है उसकी जो आयोजन की अवधि थी क्या थी, 18 अगस्त से 2 सितंबर 2018 थी। आयोजन स्थल क्या था माय डियर, तो वह जकार्ता और पालेमबांग था। उद्घाटनकर्ता कौन थे, तो इंडोनेशिया के राष्ट्रपति जोको विडोडो थे, ठीक है। सपा समापनकर्ता कौन थे, तो ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया के अध्यक्ष अहमद अल फहद अल सबा थे माय डियर। और खिलाड़ियों की ओर से जो शपथ लिया था उस खिलाड़ी का नाम था अर्की डिकानिया विष्णु, जो बास्केटबॉल खिलाड़ी इंडोनेशिया का है, ठीक है ना। अठारहवां एशियाई खेल का जो शुभंकर था my dear, जिसे इंग्लिश में मस्कट बोलते हैं, तो वह था भिन्न भिन्न, जिसे स्वर्ग की चिड़िया बोला जाता है, काका एक सिंग वाला गेंडा होता है, वह अतुंग एक हिरण होता है। इनको हमने क्या माना था? शुभंकर माना था। जो मोटो था अठारहवां एशियाई गेम का, अठारहवां एशियाई खेल का मोटो था, उद्देश्य था, लक्ष्य था, वो क्या था? एनर्जी ऑफ एशिया था। क्या था? एनर्जी ऑफ एशिया था my dear, ठीक है। और थीम से, थीम सॉन्ग की बात करें my dear, तो क्या था? मे, मेराइड विंतांग, जिसका अर्थ होता है सितारों को छुएँ, ठीक है। बात समझ में आई। फिर यदि मान लीजिए my dear हम बात करें कि सर्वश्रेष्ठ जो एथलीट थे तो कौन थे, तो उनका नाम था तैराक रिकाको इकी, जो कहाँ के थे? जापान के थे, ठीक है ना। खेलों की संख्या एवं स्पर्धाएं कितनी थी, तो 40 खेल थे, चार सौ पैंसठ स्पर्धाएं थी। शामिल देश एवं खिलाड़ियों की संख्या देखा जाए तो 45 देश शामिल थे, जिनमें 11,720 खिलाड़ी इंक्लूडेड थे my dear. बात समझ में आई। फिर सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी हम एथलीट बात कर ही लिए हैं कि तैराक रिकाको इकी थे जो जापान के थे। और एशियाई खेलों में पहली बार स्पोर्ट्स एवं कैनोए पोलो खेलों को प्रदर्शन के रूप में शामिल किया गया है। इन दो खेलों के लिए पदक वर्ष 2022 में हांगझू चीन में प्रदान किया जाएगा, ठीक है ना। क्या बोल रहा है ये कि एशियाई खेलों में पहली बार स्पोर्ट्स एवं कैनोए पोलो दोनों गेम है my dear, ठीक है ना। स्पोर्ट्स एंड कैनोए पोले पोलो खेलों को प्रदर्शन के रूप में शामिल किया गया था और इन दो खेलों के लिए जो पदक था और वर्ष 2022 में हांगझू चीन में प्रदान किया जाएगा my dear. बात समझ में आई। अभी नेक्स्ट चलते हैं। तो ये क्या बोला है कि एशियाई खेलों के इतिहास में हॉकी में पहली बार वीडियो रेफरल सिस्टम का प्रयोग किया गया my dear, ठीक है ना। वीडियो रेफरल सिस्टम का प्रयोग किया गया एशियाई खेलों में पहला का इतिहास था my dear. फिर क्या बोल रहा है कि अठारहवें एशियाई खेल 2018 में शामिल 10 नए खेल कौन-कौन से थे, तो उनमें था 1.3 बास्केटबॉल, ब्रिज जो ताश के पत्तों का खेल है, जेट स्की था, पैराग्लाइडिंग था, पेनकॉक था, सिलॉट था, जुजित्सु था, सांबो था, कुरास था, रॉक क्लाइंबिंग, रोलर स्पोर्ट्स, सत्रहवें एशियाई खेलों का समापन कब हो गया my dear? ये दस खेल थे जो शामिल थे एशियाई गेम्स में, और जो सत्रहवां एशियाई खेलों का समापन चार अक्टूबर 2014 को हुआ था। चार साल बाद होता है, 2014 को हुआ था, फिर अब अठारह में हो रहा है। बात समझ में आई? ठीक है, अभी नेक्स्ट देखते हैं my dear. तो उसमें अठारहवें एशियाई खेल में भारत का क्या रोल था, हम ये देखने वाले हैं। ठीक है, एशियाई खेल में भारत का क्या रोल था हम ये देखने वाले हैं। तो अठारहवें एशियाई खेलों के उद्घाटन में भारतीय दल का नेतृत्व भाला फेंक खिलाड़ी नीरज चोपड़ा ने किया था, जबकि समापन समारोह में भारतीय दल का नेतृत्व भारतीय महिला हॉकी टीम के कप्तान रानी रामपाल के द्वारा किया गया था। My dear, बात समझ में आई? मतलब जो उद्घाटन था वह भाला फेंक खिलाड़ी नीरज चोपड़ा ने किया था और समापन जो था वह भारतीय महिला हॉकी टीम की जो कप्तान है my dear, उनका नाम है रानी रामपाल। क्या नाम है? रानी रामपाल। तो रानी रामपाल मैडम ने इसका नेतृत्व किया था my dear. बात समझ में आई? फिर नेक्स्ट चलते हैं दोस्त। तो इन खेलों में निशानेबाज रवि कुमार एवं अपूर्वी चंदेला ने भारत के लिए पहला कांस्य पदक के, पहला कांस्य पदक के रूप में प्राप्त किया, ठीक है ना। और पहलवान बजरंग पूनिया ने पैंसठ किलोग्राम भार वर्ग में भारत को पहला स्वर्ण पदक दिलवाया। बात समझ में आई? मतलब पहला पदक जो था वह निशानेबाज रवि कुमार एवं अपूर्वी चंदेला ने भारत के लिए पहला पदक कांस्य था उसको दिलवाया, ठीक है ना। उसके बाद my dear जो पहलवान बजरंग पूनिया पैंसठ किलोग्राम भार वर्ग में भारत को पहला स्वर्ण पदक दिलवाया। फिर विनेश फोगाट एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला पहलवान बनी my dear. बात समझ में आई? प्रथम महिला पहलवान एशियाई खेलों में कौन बनी? तो वह थी विनेश फोगाट, ठीक है ना। फिर निशानेबाज राई राही सरनोबत महिलाओं की 25 मीटर पिस्टल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला निशानेबाज बनी। My dear इसमें परेशान होने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। इसको अच्छे से आप याद कर सकते हैं कि नेतृत्व किसने किया, तो नीरज चोपड़ा ने किया। महिलाओं में देखा जाए तो भारतीय हॉकी टीम के कप्तान रानी रामपाल ने किया था। निशानेबाजी की यदि बात करें तो रवि कुमार एवं अपूर्वी चंदेला पहला पदक दिलवाया था। निशानेबाजी की बात करें तो उसमें पहला पदक था वो कांस्य पदक था। फिर My dear, पहलवानी की बात करें तो बजरंग पूनिया ने पैंसठ किलोग्राम भार में भारत को पहला स्वर्ण दिलवाया। और महिलाओं की बात करें तो विनेश फोगाट ने पहला स्वर्ण पदक जीत दिल, जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी my dear. फिर महिला पहलवान बनी। फिर निशानेबाज राही सरनोबत महिलाओं की 25 मीटर पिस्टल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाले प्रथम भारतीय महिला निशानेबाज बनी my dear. बात समझ में आई, ठीक है। अभी नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, शार्दुल बिहान, क्या नाम था? शार्दुल बिहान, जो पंद्रह वर्षीय निशानेबाज हैं, ठीक है ना। और इन्हें डबल ट्रैप स्पर्धा में रजत पदक, एशियाई खेलों में भारत के लिए पदक जीतने वाले सबसे कम उम्र के खिलाड़ी बने my dear. बात समझ में आई। फिर देखते हैं कि अठारहवें एशियाई खेलों में भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने ग्रुप मुकाबले में हांगकांग को छब्बीस जीरो से पराजित कर अंतर्राष्ट्रीय हॉकी में भारत के लिए अब तक की सबसे बड़ी जीत दर्ज की my dear. Record जीत थी जिसने, जिसमें भारतीय पुरुष टीम ने हांगकांग को छब्बीस जीरो से हराया my dear, जो कि अपने आप में बहुत बड़ी बात है। फिर अठारहवीं एशियाई खेल 2018 में भारत ने अब तक का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया my dear, अब तक का सबसे प्रदर्शन था, ठीक है। बात समझ में आई। इस तरीके से एशियाई गेम का पूरा जो मेन मेन चीज़ें थी वो my dear यहाँ पे ख़त्म होती है। अब हम जो कुछ प्रमुख खेल एवं उससे संबंधित जानकारियाँ हैं उसको आपके साथ साझा करेंगे, जैसे कि क्रिकेट, ठीक है, हॉकी, फुटबॉल, वॉलीबॉल, बास्केटबॉल, इनसे रिलेटेड चीज़ों को अपने नेक्स्ट वीडियो में my dear video number six में आप लोगों से अच्छे से डिस्कशन किया जाएगा। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। प्लीज़ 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 यार, वीडियो को यार सब्सक्राइब ज़रूर करो यार। आप लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो यार, सब्सक्राइब नहीं करोगे तो यार मज़ा नहीं आता, मोटिवेशन नहीं आता यार वीडियो बनाने का। फिर प्लीज़ यार, अच्छा लगा हो थोड़ा सा भी तो यार प्लीज़ करो यार, सब्सक्राइब करो यार भाई, सपोर्ट करो यार, है ना। चलो फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम बात करेंगे जो प्रमुख खेल हैं उनके बारे में, वहाँ से क्वेश्चन पूछता है my dear. बात समझ में आई। तो अभी क्या है कि हमारे जो गेम हैं, ओलंपिक हुआ, ओलंपिक खेल हुआ, राष्ट्रमंडल खेल हुआ जिसे अपन कॉमनवेल्थ जानते हैं, और एशियाई खेल। 2016 रियो ओलंपिक के बारे में हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है। प्रीवियस ईयर के पाँच साल के पुराने पाँच छः साल के पेपर प्लेलिस्ट में डले हुए हैं सॉल्यूशन सहित, आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। थोड़ा सा ऑडियो उसका कम है तो आप ईयरफोन यूज कर सकते हो, है ना। ओके, चलो चलते हैं, अभी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय, खुदा हाफिज़, शब्बा खैर।